ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। नमस्कार मित्रों मित्रों आज की वीडियो में हम बृहदारण्यकोपनिषद् के प्रथम अध्याय के चौथे ब्राह्मण का जो पंद्रहवां मंत्र है उसका पाठ आरंभ करेंगे। तो आइए देखते हैं कि ये मंत्र क्या कहता है। मुझे नहीं लगता कि ये मंत्र आज पूरा हम कर पाएंगे, परंतु देखते हैं कितना कर पाते हैं। तो ये जो मंत्र है वो कहता है तदेतद ब्रह्म क्षत्रम विदशूद्रः, अर्थात ये ऐसे ब्रह्म क्षत्र विष और शूद्र हैं। तद अग्नि नैव देवेषु ब्रह्म अभवत, अर्थात वह अग्नि ही न देवताओं में ब्रह्म हुआ। ब्राह्मणों मनुष्येषु, अर्थात मनुष्यों में ब्रह्म द्वारा। क्षत्रियेण क्षत्रियो, अर्थात क्षत्रियों में क्षत्र द्वारा। वैश्येन वैश्यः, अर्थात वैश्यों में विष द्वारा। शूद्रेण शूद्रः, अर्थात शूद्रों में शूद्र द्वारा। तस्मात् अग्नौ एव देवेषु लोकम इच्छन्ते, अर्थात इसलिए अग्नि के द्वारा ही देवताओं के लोक की इच्छा करते हैं। ब्राह्मणे मनुष्येषु, अर्थात ब्राह्मण के द्वारा मनुष्यों में। एताभ्याम ही रूपाभ्याम ब्रह्म अभवत, अर्थात इन दो रूपों में ब्रह्म ही हुआ। तो मुझे लगता है कि अभी इतने ही भाग का हम हम पाठ करते हैं, इसको समझते हैं, फिर देखते हैं कि आगे क्या बताया गया। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि कि इस प्रकार से ही जो है ये ब्रह्म, क्षत्र, विष और शूद्र हैं। तो ये चार वर्ण जो है वो इस प्रकार से ही हैं। तो ये जो हम पहले व्याख्या दी है उसी के बारे में। और फिर आगे बोला कि जो देवता हैं उनमें अग्नि ही ब्रह्म हुआ है और मनुष्यों में जो है ब्राह्मण जो है वह ब्रह्म है, और वह ही वास्तव में क्षत्रियों का क्षत्र है, वैश्यों का विष है, और शूद्रों में जो शूद्र है वह भी वह ही है। और इसलिए क्योंकि देवताओं में ब्रह्म जो है वह अग्नि ही है और मनुष्यों में जो जो अग्नि का रूप है वह ब्राह्मण ही है, तो इसलिए अग्नि के द्वारा जिस प्रकार से देवताओं के लोक की इच्छा की जाती है उसी प्रकार से मनुष्यों में ब्राह्मण द्वारा जो है मनुष्यों के ब्राह्मण द्वारा ही जो है देवताओं के लोक की इच्छा की जाती है। तो इस प्रकार से बताया जा रहा है। तो ये जो बात है इससे हम ये समझ सकते हैं कि जो ब्राह्मणों को दान देना या ब्राह्मणों को भोजन कराना, उसका क्या महत्व है, वो इसी बात से हमको समझ में आता है। यहीं से वास्तव में वह जो विचार है वह आ रहा है। तो आपने देखा होगा कि हमारे जो जो शास्त्र हैं उनमें ये बोला गया कि जब आप पूजा करते हैं तो पूजा करते समय अग्नि में आहुति दी जाती है। यज्ञ करते हैं, हवन करते हैं तो अग्नि में हम आहुति देते हैं, अग्नि में हम घी डालते हैं, अग्नि में हम शुद्ध अग्नि में शुद्ध भोजन डालते हैं और हम उससे फिर यही बोलते हैं कि ये जो है ये देवताओं को अर्पित हो गया। और हम ये बोलते हैं कि ब्राह्मणों को जो है कुछ दान देना चाहिए जब हम जब हम हवन करते हैं, यज्ञ करते हैं, और ब्राह्मणों को भोजन कराना चाहिए। तो यहाँ पे ये जो क्रिया होती है कि ब्राह्मणों को दान देना या ब्राह्मणों को भोजन देना, वह भी उस प्रकार से ये सोचा जाता है कि हमने जब ये भोजन ब्राह्मण को कराया, हमने दान ब्राह्मण को दिया, तो ये भी वास्तव में देवता देवताओं को ही प्राप्त हो गया, इस प्रकार से माना जाता है। तो ले दे के जो बात हमको समझनी है वो यही है कि जिस प्रकार से देवताओं में जो अग्नि है वो वो ब्रह्म है। बोला था ना, जैसे हमने अभी समझा था पिछले मंत्रों में हमने समझा था कि कुछ क्षत्रियों वाले देवता हैं, कुछ आ, कुछ जो है वो वैश्यों वाले देवता हैं, कुछ शूद्रों वाले देवता हैं, परंतु जो जो ब्राह्मणों वाला देवता है वह वास्तव में अग्नि है। इसीलिए वेदों का जो सबसे पहला जो सूक्त है वह भी अग्नि को समर्पित है और अग्नि को ही जो है अग्नि को ही आ, वो बोला गया है, क्या कहते हैं, प्रीस्ट को हिंदी में, मैं हिंदी में कोई उसके लिए एक शब्द मेरे याद नहीं आ रहा, परंतु जो जो यज्ञ करने वाला होता है, यज्ञ करने वाला जो होता है वह ब्राह्मण ही ब्राह्मण ही होता है, ऐसा बताया गया है। यानी पुरोहित पुरोहित जो है, पुरोहित बोला गया है, पुरोहित जो है वह अग्नि है, इस प्रकार से बोला गया है। तो पुजारी या पुरोहित। तो देवताओं में जो ब्रह्म वाला, जो ब्राह्मणों का देवता है वह अग्नि है। ऐसे समझिए आप कि देवताओं में जो ब्राह्मणों का देवता है वह अग्नि है, और जो भी आगे रुद्र और इंद्र ये जो हैं ये क्षत्रियों वाले देवता हैं, और जो आदित्य हैं, रुद्र हैं और मरुत हैं, ये जो हैं ये ये विश्वदेव जो हैं ये सब विश्व वाले देवता हैं, और जो शूद्र वाला देवता है वह पूषण है जो कि पोषण करता है। तो आप ऐसे भी समझिए इसको, देखिए इस प्रकृति में जब हम देखते हैं तो इस प्रकृति में अग्नि ही जो है वो सबको सबको भोग करके उसे शुद्ध करता है अग्नि, और बाकी जो है वह पोषण करने के लिए हैं, तो पोषण करते हैं। और हमारे भीतर अलग अलग प्रकार के हमारे भीतर भी भीतर भी भावनाएं हैं ना हमारे भीतर की, तो जैसे क्षत्रिय है तो क्षत्रिय का मैंने आपको बताया कि क्षत्रिय का अर्थ क्या है कि जो एक छत्र राज करे, जिसका प्रभुत्व हो प्रभुत्व हो। तो हमारे भीतर जो प्रभुत्व का भाव है या वो जीव जो प्रभुत्व के भाव से चलते हैं, से से आगे बढ़ते हैं, वह जो है, वह वह क्षत्र वाले देवताओं से प्रभावित होते हैं। तो जैसे इंद्र जो है, वह हमारे भीतर जो हमारा नायक है, जो हमारे भीतर जो हमारा हीरो है, वह इंद्र है। तो जो प्रभुत्व का भाव होता है, जो अपना साम्राज्य स्थापित करने का भाव होता है, उसके लिए अपने भीतर एक हीरोइज्म तो चाहिए ना। यदि हीरोइज्म नहीं होगा तो हम कैसे कैसे वो कर पाएंगे। तो इस कारण से जो हमारा वो वाला भाव है, वो हमारा जो भाव है हीरो वाला, वो आ, वह जो है वह आ, वह इंद्र से आता है। तो इंद्र की यदि हम पूजा करेंगे तो हमारा जो साम्राज्य इकट्ठा करने वाला में जो हीरोइज्म चाहिए वो आ जाएगा हमें। या जो जो दूसरे यहाँ पे बताया कि वरुण, सोम, रुद्र, पर्जन्य, यम, ईशान, ये जो ये जो सभी देवता हैं, ये जो जिस ये देवता जो है हमारे भीतर साम्राज्य स्थापित करने, अपना प्रभुत्व स्थापित करने में हमारी सहायता करते हैं, परंतु ये शुद्ध करने वाले नहीं हैं। शुद्ध करने वाला जो है वह अग्नि ही है, वह अग्नि ही है। परंतु ये जो है ये साम्राज्य स्थापित करना या अपना प्रभुत्व स्थापित करने में काम आते हैं। ठीक उसी प्रकार से विश्व जो है, जो कि वैश्य से संबंधित, जो कि आदान प्रदान के वाले हैं, तो उसमें जो देवता बताए वो वसु, रुद्र, आदित्य, विश्वदेव, मरुत बताएं। तो ये जो देवता हैं ये शुद्ध करने वाले नहीं हैं, परंतु ये आदान प्रदान करने में जो है इनका अपना एक एक इस इस सृष्टि में इनका एक एक स्थान है। जो भी हमारे एलिमेंट्स जैसे हम बोलते हैं ना कि केवल केवल बाहरी संसार को मत सोचिए, यहाँ पे बाहरी संसार नहीं, हमारे भीतर जो भावनाएं हैं उन भावनाओं से भी तो ये संसार चलता है ना। तो जो हमारे भीतर साम्राज्य स्थापित करने वाला जो भाव है वह जो है क्षत्र वाले देवताओं से आता है। हमारे भीतर जो आदान प्रदान वाला जो वाणिज्य वाला जो भाव उत्पन्न होता है वह जो हमारे जो वैश्यों वाले देवता हैं उनसे आता है। और जो पोषण करने वाला जो है, तो यहाँ पे जो भी कुछ सृष्टि में है सब कुछ ये पोषण करने के लिए तो है ना। धरती से जो उपजता है, जो यहाँ पर जल है, जो वायु है, ये सब जो है ये पोषण ही तो करते हैं ना। तो ये पोषण करते हैं तो ये भी शूद्र हैं। तो एक स्तर पे तो ये इसका अर्थ हो गया, और दूसरे स्तर पे जो है ये तो ये तो देवताओं वाले रूप में हो गया। परंतु मनुष्य में भी जो होता है ऐसे होता है ना, जैसे हमारा हमारा समाज जो है वो कैसे चलता है, तो उसमें जो राजा हैं वह क्षत्रिय हैं क्योंकि वो रक्षा करते हैं और साम्राज्य स्थापित करते हैं। जो वैश्य हैं वह वह वाणिज्य करते हैं, तो वाणिज्य करके जो है वह वह कॉमर्स को बढ़ाते हैं और इस प्रकार से जो है वो वैश्य हो गए। और जो सेवा करने वाले हैं वह शूद्र हो गए, तो वो पोषण करते हैं। परंतु समाज को शुद्ध करने वाला कौन है? तो समाज को शुद्ध करने वाला तो पुरोहित या पुजारी या ब्राह्मण ही है। तो इस प्रकार से यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो ब्राह्मण है वह शुद्ध करने वाले होते हैं, तो उनका जो देवता है वह अग्नि है। और वो जो है जो परम सत्य है वह तो सभी में है, वह वह क्षत्रियों का क्षत्र है, वैश्यों का वैश्य है, विष है, शूद्रों का शूद्र है और ब्राह्मणों का वह ब्रह्म है। और वह ब्रह्म जो है वह ही अग्नि है और अग्नि ही देवताओं में ब्रह्म है और मनुष्यों में जो है ब्राह्मण जो है वह ब्रह्म है। वे दोनों ही शुद्ध करने वाले हैं। इसी कारण से जो है जब हम देवताओं को कुछ आहुति चढ़ाते हैं तो हम मान लीजिए कि आप केला अर्पित करना चाहते हैं देवताओं को, आप चाहते हैं कि देवताओं को, तो देवता जो है केला तो खाएंगे नहीं। क्यों? क्योंकि केला जो है वह तो पृथ्वी तत्व से बना है, वह तो पृथ्वी तत्व से बना है। अब पृथ्वी तत्व जो है वो तो पूषण जो है वह ले सकता है, शूद्र जो है वो ले सकता है उसको, परंतु जो दूसरे देवता हैं वो तो उसको लेंगे नहीं, वो तो जो है वो तो तेज ही भोगते हैं, वो तो शुद्ध भोजन ही भोगेंगे और ये तो शुद्ध है नहीं, क्योंकि मान लीजिए आपने केला लिया तो केला तो पृथ्वी तत्व से बना है ना। पृथ्वी तत्व अर्थात जो पृथ है, पृथ अर्थात जो कि जो कि लाइट की स्पीड से नहीं चल सकता है, इस प्रकार समझिए आपको, जो कि ढीला हो गया, बंध गया है, तो वह पृथ्वी तत्व से बनने के कारण क्योंकि वह बंध गया है तो इसलिए वह देवताओं के भोगने के योग्य है ही नहीं वास्तव में। हाँ, परम देवता जो है वह उतर के आके उसको जो है भोग सकते हैं, परंतु जो देवतागण हैं, जो देवतागण है वो तो उसको ऐसे नहीं भोग सकते। तो उसको भोगने के दो ही रूप हो सकते हैं, या तो आप उसको जो है वैश्वानर की अग्नि में उसको झोंक दें, अर्थात कोई ब्राह्मण खा ले या आप खा लें तो आपके भीतर जो अग्नि है उससे वह जो है तेज तत्व में प्रकट हो जाएगा, या तो आप उसको अग्नि में डाल दें, अग्नि में डाल देंगे तो भी वह वास्तव में तेज तत्व में प्रकट हो जाएगा, क्योंकि वो भस्म हो जाएगा, भस्म होकर के वो शुद्ध हो जाएगा, उसमें से जो प्रकाश निकलेगा उस प्रकाश को है जो कि देवता भोगेंगे, क्योंकि वह फिर स्वच्छ है, और जो उससे राख बचेगी वो राख तो जो है वो है वो शेष रह गई, तो देवता उसको भोगते हैं। तो इस कारण से जो है अग्नि में जो है देवताओं को भोजन दिया जाता है, क्योंकि वो देवता ऐसे इसको थोड़ी खाएंगे। अब आप जो है कुछ भी मिट्टी का या नहीं मिट्टी से बना हुआ कोई भी पदार्थ दे दें, कितना भी अच्छे से अच्छा भी हो आपका, परंतु वह भी जो है देवता नहीं भोग सकते उसको। परम देव ईश्वर भोग सकते हैं, क्योंकि ईश्वर सभी में है। वो तो ईश्वर तो जो है वो तो शूद्र में भी है, वह वह वैश्य में भी है, वह क्षत्रिय में भी है और वह ब्राह्मण में भी है, तो वह तो भोग सकते हैं। किंतु देवतागण जो है वो केवल अग्नि में यदि आप देंगे तो भोगेंगे उसको, या फिर जो है आप उसको ब्राह्मण को ब्राह्मण को खिलाएंगे तो ब्राह्मण उसको खाएगा, तो क्योंकि ब्राह्मण को की जो अग्नि है उसको शुद्ध बोला जाता है, तो इस कारण से ब्राह्मण को खिला करके आपने देवता को अर्पित कर दिया, तो वहाँ पे देवता को अर्पित हो सकता है। परंतु हाँ, ईश्वर को यदि आप अर्पित कर रहे हैं तो ईश्वर को तो आप कैसे भी अर्पित कर सकते हैं, ईश्वर वाली बात यहाँ पे नहीं हो रही है। यहाँ पे जो नीचे वाले देवता हैं, इंद्र, वरुण, आदित्य, मित्र, ये जो देवता हैं जो जो कि वैदिक देवता हैं, उनकी बात हो रही है। तो उनको जब भी हमको अर्पित करना है तो उनको अर्पित करने के लिए हमको या तो अग्नि में देना होगा, तो जब हम हवन करते हैं तो इसी प्रकार से उनको अग्नि में अर्पित करते हैं, और या तो फिर आप उनको ब्राह्मणों को खिला दें। तो इस प्रकार से मनुष्य में ब्राह्मण और जो देवताएं हैं देवता हैं उनमें अग्नि, वह एक ही है वास्तव में। इनको यदि आप अर्पित करते हैं कुछ, तो इनको अर्पित करने पर जो है वह भोजन या जो भी आप अर्पित कर रहे हैं वह शुद्ध हो जाता है, और वो इतना शुद्ध फिर हो जाता है कि उसका भोग फिर देवता कर सकते हैं। तो वो यहाँ पे बताया गया था। अब यहाँ पे इस बात को भी ध्यान रखिए कि जो जो परम देवता है, ईश्वर जो है, जैसे <clears throat> गीता में श्री कृष्ण कहते हैं क्या, पत्रम पुष्पम फलम तोयम, कि आप मुझे मुझे पत्र भी पुष्प अर्पित कर सकते हो, पुष्प भी अर्पित कर सकते हो, मुझे फल भी अर्पित कर सकते हो, और मुझे जल भी तुम यदि प्रेम से अर्पित करते हो तो तुम्हारे अर्पित करने पर ही जो है मैं उसको भोग लेता हूँ, तुम्हारे अर्पित करने पर ही मैं उसको भोग लेता हूँ। तो ईश्वर वाली बात जो है उसमें इस इसका उतना महत्व नहीं है। तो इसीलिए जब भगवान शिव का जो शिवलिंग है उस पर हम जल अर्पित कर देते हैं तो जल अर्पित करने से ही जो है वास्तव में ईश्वर उसको भोग लेते हैं। या जब हम भगवान को नैवेद्य अर्पित करते हैं तो भगवान को नैवेद्य अर्पित करते हैं तो भगवान उसको देख के ही जो उसको भोग लेते हैं, उसको देख के ही भोग लेते हैं। परंतु अब हम ये बोलें कि उनको तो जो है खाना ही है, तो वो खाने का उतना उनका है नहीं, क्योंकि शुद्ध नहीं है ना, वो शुद्ध नहीं है। यहाँ पे जो भी भोजन हम बनाते हैं वो हम हमने अपनी ओर से अच्छा बना दिया, किंतु भगवान के लिए वो शुद्ध थोड़ी है। वह तो क्योंकि वह इस पदार्थ में रूप में प्रकट हो चुका है, प्रका पदार्थ रूप में प्रकट हो गया है, तो प्रकाशी गति से नहीं चल सकता, तो वो फंस गया है वास्तव में, मलिन हो चुका है वह, तो मलिन हो गया है वास्तव में। और हमारी अवस्था तो और भी बेकार है, और भी बुरी है उससे। इतने अच्छे से अच्छा भोजन जो कि हम भगवान को अर्पित कर सकते हैं, मैं ईश्वर की बात कर रहा हूँ, ईश्वर को अर्पित कर सकते हैं, जब हम, हम उसे भोगते हैं, जब हमारा शरीर उसे भोगता है तो उसमें से क्या निकल के आता है, क्या निकलता है उसमें से, जो मल निकल के आता है वो कितना कितना गंदा होता है वो, तो कितना यानी आप कह सकते हैं कि मलिन हो जाता है। तो हमारा जो ये शरीर है उसका तो कार्य ही सब कुछ को मलिन करना है। मनुष्य तो जहाँ जाता है अपने शरीर से यदि है तो सब कुछ मलिन करेगा। जैसे पशु है, पशु कुछ भी भोगेगा तो भोग करके उसे मलिन ही बनाएगा, फिर उसको तो पृथ्वी है जो कि शुद्ध करती है, पृथ्वी उसको पुनः शुद्ध करती है कि वो भोगा जा सके। तो तीन स्तर यहाँ पे हो जाते हैं कि जो देवता गण है, देवताओं के लिए तो इतना शुद्ध चाहिए कि उनको कि पृथ्वी तत्व भी नहीं होना चाहिए उसमें। और हम जो है पृथ्वी तत्व को भोग करके उसको वैश्वानर अग्नि में अर्पित तो कर सकते हैं कम से कम, परंतु हम जो निकालते हैं बाहर वो तो इतना मलिन है, हम जो उत्पन्न करते हैं अपने शरीर से तो इतना मलिन है कि उसका तो उसको तो फिर जो है धरती में गाड़ करके फिर धरती माता जो है पोषण करती है उसको, और उसको जो है पुनः शुद्ध बनाती है, जिससे फिर शुद्ध फल निकल के पुनः आता है। तो अब आप सोच लीजिए कि जिस व्यक्ति का अपने शरीर से तादात्म्य है, जो अपने आप को अपना शरीर मानता है, वो कितनी निकृष्ट अवस्था में वास्तव में है कि वह मलिनता ही करता है, बस उसका काम है मलिन करना। आप सोचिए मनुष्य जहाँ भी रहते हैं कितनी गंदगी गंदगी फैला देते हैं। जहाँ भी मनुष्यों का आपको देख लीजिए गंदगी फैला देते हैं। वन होते हैं इतने स्वच्छ होते हैं, वहाँ पे जो पेड़ पौधे हैं वह इतने स्वच्छ होते हैं, और वहीं पे आप मान लीजिए एक मनुष्यों का एक कोई आप आबादी खड़ी कर दीजिए, वहाँ पे देखिए अब क्या गंदगी हो जाएगी, फिर चारों तरफ गंदगी गंदगी फैला देते हैं हम लोग। तो हमारी तो यही है। और जब अपने शरीर से तादाद में किया हुआ तो पशु बन गए, और पशु बन गए तो यही होगा। आप सोचिए कि, कि गाय है, गाय कितना कितना शुद्ध पशु है वास्तव में गाय, बहुत शुद्ध पशु है, परंतु वो भी गंदा तो करती है ना। जहाँ पे आप आप देख लीजिए, आप कोई भी गौशाला में आप जाइए तो गंदगी और एक दुर्गंध तो आती है फिर भी वहाँ पर भी। तो इतना इतना शुद्ध पशु होने पर भी जो है गंदगी हो जाती है। और हम मनुष्य जो है, मनुष्यों को तो सर्वोच्च माना गया, यानी देवता भी हमारे शरीर को प्राप्त करना चाहते हैं, किंतु यदि शरीर से तादात्म्य है तो शरीर तो गंदगी फैलाने वाला ही है। तो वो हमको यहाँ पे समझाया गया। आशा करता हूँ कि मैंने इस मंत्र का ये वाला भाग आपको अच्छे से समझा दिया होगा। अभी ये मंत्र शेष है और इसका शेष भाग है वो मैं आपको अगले वीडियो में समझाऊंगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।